प्राइमिनिस्टर अधरिया सभावती जी राश्पती जी के अभी भाच्छन पर जन्मेबाद प्रस्ताव पर जो चर्चा चल रही है इस चर्चा में शरीख होकर के मैं आधर्णिय राश्पती जी का आधर पुर्वक धन्यबाद करता हूँ आधर्णिय राश्पती जी का अभिनंदन करता हूँ आधर्णिय राश्पती जी दोनों सदनों को संभोजित करते हुए उन्होंने विश्षिद भारत का एक खांका और विश्षिद भारत के संकल्प के लिए एक रोड मेट को प्रस्कुच किया है जेस के लिए उनका जो यो कंट्दूशं है जो मात अर्शन है इसके लिए लिए ईस्तिंग से लिए और कोई नजोर से लिए ऐं तो । ओनरेबल मेंबर्स आइए अरेबल मेंबर्स आइएए और जीट रखिए अन्रेब नेथितेदें हॉर अन्रेब इपरियों झालव कोजीन आपेशीः का आपा बिश्ची से जाता ओर्पार्टूँ अच्छिछी प्रफ। जौन दोर्फ। ऑन्सु एक प्रफ। जौन दोर्फ। जटीजिधों के लिए्टूर प्रफ। लीग्षण आट्म सबस्यांटु ग्याइट जौन जौन ख menyर शौर डिर्टूर ट्र५। सब्सक्राइब नियुक्त ऑड़िए अदर्णियु आदर्णिय सबस्राइब अधियुट नविधर करता हूँ इन्होंने इस चर्चा में भाग लिया अपनी कलफणार के नुशार चर्चा को विस्टार देने का प्रयाज भी किया और इसलिए मैं कदन में हिस्सा लेए और चर्चा में हिस्सा लेए वाले सभी आदरिये सब्सक्राइब करता है आदमिया सभावत जी ये सदम राज्जों का सदम हो बीचे दसकों में अमेद बुद्जी जीओं ने इस सदम से देश को दिशा दी है लेश का माघर्चन किया इस सदम में अने इक साथी ऐसे हैं जो अपने व्यक्ति के जीवन में भी बहुत कुछ सिद्धियां पास्तकी हुई हैं अपने व्यक्ति के जीवन में बहुत बड़े काम भी किये हुए हैं और इसलिए इस सदम में जो भी बात होती है उस बात को देश बहुत गंबीरता से सुनता है और देश उसे बहुत गंबीरता से लेता है लेकिन आदर्णिय सभावती जी ये भी दुर्भाज्यकों है इतने महत्वपों सदन में कुछ लोगों का व्यावार कुछ लोगों की वानि न सिर्फ सदन को लेकिन देश को मिराश करने वाली देश इस पजार भी वृत्ती प्रभूत्ती के मानने है सज़स्यों को मैं यही कहुँगा पीचर उसके पास था पीचर उसके पास था मेरे पास गुलाद पीचर उसके पास था मेरे पास गुलाद जो भी जिसके पास था उसने दिया उचाल और अच्छा ही है जितना पीचर उचालोगे कमल उतना ही ज़्यादा थिलेगा और इसलिए कमल खिलाने में आपका प्रसेच्चर प्रोक्षर जो भी योगदार है इसके लिए मैं उनकादी आबार रहक्ता है आदरिया सभावती जी कल विपस्क के हमारे वरीश था साथी आदरिया थर्यजी ने कहा कि हमने साथ साल में मजबूत बुनियाद बना रहे ऐसा कल आपने कहा और उनकी सिकायक थी कि बुनियाद पर हमने बनाई अग्धरिक बोधी ले रहा है कि लेकर में आदेनिया सभावती जी 2014 में आकर कि जब मैंने बारी किसी चीजों को बड़ी गहराय से देखने का प्रयास किया फॉस्टन इंफर्मेशन लेने का प्रयास किया तो मुझे नजा आया कि साथ साथ कॉंग्रेश के परिवार ने हो सकता है उनका इरादा मजबूत नहीं बनाने का हो मैं उस पर कोई पिपनी करना नहीं चाहता लेकिन 2017 के बाद आकर के मैंने देखा कि उन्होंने गड़े ही गड़े कर दिये थे उनका इरादा नीम का होगा लेकिन उन्होंने गड़े ही गड़े कर दिये थे और आदानीस हभापती जी जब वो गड़े खौद रहे थे शेच्छा द्रसक बरबाद कर दिये थे उस समय दुनिया के छोटे छोटे देश भी करभलता के शिखारों को च्छू रहे थे आगे बढ़ रहे थे हादी में सभापती जी उनका तो वो साल इतना अच्छा माहूल था कि पंचायद से लेकर के टार्लेमेंट तक उन्हीं की दुनिया चलती इतना बेज़ी अनेक आशा के साथ आग बनी करके उनका समर्दन करता है लेकिन उन्होंने इस प्रकार की पारशली विख्षित की इस प्रकार का कल्स्टर विख्षित किया इस जिसके कारण वे एक भी चुनावटी था पर्मनेंट सॉलूशन करने था नकभी जोचा नकभी उनको सुझा नकभी उन्होंने प्रयास किया अब बहुत हो जाता था तो चीजों को छू लेते थे तो कनियम कर लेते थे अग्पिर आगे चले जाते थे समस्याओं का समाधान करना यह उनका जाईत हो था देश की जंता समस्याओं से जूज रही थी देश की जंता देख रही थी कि समस्या का समाधान कितना बड़ा लाब कर सकता है लेकिन उनकी प्राइवरिटी जलग थी उनके इरादे अलग थे और उसके कारां कि इसी भी बात का पर्मेनेंट सॉल्यूशन का प्रयास नहीं है आज एडिया सभापती जी हमारी सरकार जी पहचांग जो बड़ी है वह हमारे पुर्शार्ट के कारण मड़ी थी एक के बाद उखाए देख कजमों के कारण मड़ी हुए और आज हम पर्मनेंट सॉल्यूशन की दिशा में आगे बढ़ते रहे हैं हम एक एक विशे को ठू करके भागने वाले लोग नहीं लेकिन देश्ची मुल्गूत अवश्यक्ताओं को पर्मनेंट सॉल्यूशन पर बल देते हुए हम आगे बढ़ रहे हैं आज अड़ी सभापत अगर मैं पानी का ही उजारण लोग तो वह जमाना था कि किसी गाउं में एक हैंपम लगा दिया तो हप्ते भर उतका उच्छों में आए जाता था और उस चोकिनिजम के पानी का काम चिया करके गाड़ी चलाई जाती तो कल यहां बुजरात का जितर कर रहे थे हैं आप हरा सबसे जाजा शिकों से जितने का उनका जो गवर्वता जैसे एक मुख्यमंत्री एक शहर में पानी की तंकी का उद्धादन के लिए जाए और वह थन पेट पर हेड्लाइन नूस सा यहांने समस्याओं का टोकनिजम क्या होता है कैसे ताला जाता है यह कल्चर देशने देखा है हमने भी पानी की समझ्चा को सुल जाने के लिए राग्स्याओं हमने जल सवरच्चन जल सींचन और पहलू पर भ्यान दिया है हमने कैट तरेन अभ्यान से जंता को जोड़ा इतना ही नहीं आजादी के पहले से अब सक हम सरकार में आने तब सक फिरा तीन करोर दिनों का मल से जल मिलता था आज़नियस जभावती जी पिछले तीन चार साल में आज त्यारा करोर घरों को नव से जल मिल रहा है भानत पानी की समस्या जो हट परिजार की समस्या होती जीवन में उसके बिना चल नहीं सकता और गविश्य के संभावनाओं को भी देखते हुए हमने उसके समाधान के रास्ते क्योंने आज़ें ये जबावती की मैं एक और वी शेपर भी जाना चाहता हुए इंपावर्मेंट अब कामन फीपर बैंकों का रास्ते कर्म हुआ था इस बात से हुआ था कि गरीबों को बैंकों का विकार मिले अज़ी बहाने बाद जीती जहीं लेकिन इस बैंक बेस के आज़े से अधिक लोग बैंक से गरवाजे तक नहीं पहुंच पाई रहीं हमने पर्मनेंट सॉलूशन निकाला और जंदन एकाउंट का भियान चलाया बैंकों को मोटिवेट किया आन बोर्ड लिया पितले नव साल में ही 48 करोड जनजन बैंक आते खुदे गए इसमें 32 करोड बैंक खाते गुलामें और कस्पों में हुए हैं याने देश के गाउं का प्रगती की मिसाल को लिए जाने का प्रयास हुआ है कि अधिक शिकायद कर रहे थे जो भी बार भार भार एक तुनावी खेतर में आते हैं वो कह रहे थे मोधी जी कर बुर्गी आ जाते हैं मैं जरा खड़ गे जी तो कहना चाहता हूं मैं आता हूं उसकी शिकायद करने के पहले यह भी तो देखो कि करना चकाम है एक करोर सतर लाग जनजन जाएं के काउंट खुले हैं इतना ही नहीं उनीके इलाके में कलबुर्गी ना है आठ लाग से जाजा जनजन खाते खुले हैं अब सभाकुती जी बताईए इतने बैंक के खाते खुल जाए इतना एंपावर्मेंट हो जाए लोग इतने जागरूत हो जाए और किसी का इतने सालों के बार हाता बस हो जाए तो उनकी पिया उनकी पिया मैं सबच सकता है और बार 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 उनका दर्द जलगता है और मैं पहराम हूँ कभी कभी यहां तक कह देते हैं यह बलीज को हरा दिया अले भाई उसी लागे भी जनता जलागा है उसने दूसरे बलीज को जिता दिया अब आपको जनता अंड़कार दे रही है आपको हटा रही है आपका खाता बंद कर रही है और आप रोना यहां रो रहे हो आधनिय सवावतिजी जन्जन आधा रोबाई यह जो त्री शक्ति है अब इसमें शीधा बारे बेनिफिक ट्रास पर उस योजना के तहर पिछले कुछ वर्षों में 27 लाक करोड रुपिया इस देश के नागनितों के बैंक खातों में ट्रांसपर किया है और मुझे खुजिया यह डारेक बेनिफिक ट्रांसपर यह टेक्नोलोजी का उप्योग करने के खारां इस देश के दो लाक करोड रुपिये से जादा पैसे जो किसी इकोसिस्टिम के गलग हातों में जाता था यह बच गया है देश की बहुत बड़ी सेवा की है और मैं जानता हूँ जिस इकोसिस्टिम के साधरीतों को के ले कपादों को जो दो लाक करोड़ी एसी फाइदे मिलते रहते जे उनका चिलाना भी बहुत स्वाभाविक है आदर्णिया फराबती जिए अमारे देश में पहले परियोजनाए अच्काना लटकाना अच्काना यह उनकी कारे संपुर्टी का हिस्सा बन गया था यहीं उनका कारे करने का फिरीका बन गया था इमानदार टैक्स प्यर की गाड़ी कमाई उस्ता नुक्षान होता था हमने टेक्नलोजी का प्लेट्वाम तयार किया पी-एम गतिशक्ती मास्टर प्लान लेकर के आए और सोला सोल लेयर में देट्वा के माध्दम से इंफ्रा सक्टर जो प्रोजेस को गति देने का काम हो रहा है जो योजनाय बनाने में महिनों लग जाते थे वो आज सप्ताहों के भीतर भीतर उसको आगे बढ़ा दिया जाता है क्योंकि आधुनिक भारत के निर्मान के लिए इंफ्रा सक्टर का महत्वा हम भली बाती समझते हैं स्केल का भी महत्वा समझते हैं पील का भी महत्वा समझते हैं और टेक्नलोजी के माज़न से पर्मनेंट सॉलुशन और पर्मनेंट एस्परिशन का अड्रेस करने का प्यास आधे इंडिया सभावती की हम कर रहे हैं कोई भी जब सरकार में आता है तो देश के लिए कुछ करने के बादे करके आता है जन्ता का कुछ बला करने के बादे करके आता है लेकिन सुर्फ भावनाय द्यक्ता करने से बाद बनती नहीं है आप कह देख हम ऐसा चाहते हैं हम ऐसा चाहते हैं जैसे कभी कहा जाता था जरी भी अटाओ चार-चार दसब हो गए है हुआ कुछ नहीं है इसलिए दिकास की जती क्या है दिकास की नियत क्या है दिकास की दिशा क्या है दिकास का प्रयास क्या है परणाम क्या है ये बहुत माइने रखता है सिरब आप कहते रहें कि हम भी कुछ करते थे इतने से बात बनती नहीं है आज देने सबाब देजी जब कि हम जंता को उनकी प्राफिक्ताओं के अधार पर उनकी आवशक्ताओं और जब जंता की इतनी बड़ी आवशक्ताओं के लिए मैनत करते हैं तो हम पर दबाव भी बढ़ता है हमें मैनत भी ज़्यादा करना पड़ती है हमें परिश्रम भी ज़्यादा करना पड़ता है लेकिन हमने जैसे महत्मा गांधी जी कहते थे श्रेय और प्रेयर हमने श्रेय का रास्ता चुणा है प्रियर लग जाए आराम कर ले वो रास्ता हमने नहीं चुणा है महलब करने पड़े ज़तों करेंगी जिन रात फपाना पड़ेगा तो फपैंगी लेकिन जन्ता जनारदन के एस्परेशन को चोट में ही पहुंते ने दे थेंगे और उसके एस्परेशं सिस्थीमुमें परिवर्तिज हो जाए और देश विकास की आता पार करें इसके लिए हम काम करते रहेंगे इन सपनों को लेकर के चलने वाले हम लोग हैं और हमने वह करके दिखाया आधिने सभापती जी अब आप देखिए देश आजाज हुआ तब से 2014 तक चौदा करोड एल्पीजी कनेक्शन थे और लोगों की मांग भी थी लोग सांसदों के पाथ जाते थे कि हमें एल्पीजी कनेक्शन मिल जाए और उस समय चौदा करोड गरोंबे पाँ दिमांद भी पंजी प्रेशर भी कम था आपको गैस लाने के लिए थर्चा भी नहीं करना परता था आपको गैस पहुंचाने के लिए बहुता है आप भी मज़े में चल्पी गाड़ी साम होता नहीं था लोग इंतजार करते रहते नहीं परे मालूम था कि हम कर रहे हैं हमें महुने करनी परें हमें मालूम था हमें धन खर्च करना परें हमें मालूम था हमें दुनिया भड पे गैस लाना पड़ेगा यह साथ लबाव की संभावना जाने के बाउजिती हमारी प्राफिक्ता मेरे देश का नागरी था हमारी प्राफिक्ता हमारे देश के सामाने लोग थे और इसलिए हमने 32 करोर से जाजा परिवारों के पास जैस चनेक्शन पहुता है नया इंट्वा सेक्कर खड़ा करना पुड़ा धन खटना पुड़ा आदेनियत सभापती जी इस एक उदाहां से आप समझ सकते हैं कि हमें कितनी महनत करनी पड़ी होगी लेकिन हमने आनंद के साथ संतोस के साथ गर्र के साथ इस महनत को किया और मुझे खुशी है कि सामान ने मानवी को उता संतोस मिला इससे बड़ा एक सरकार के लिए संतोस क्या होगी आदेनियत सभापती जी आजादी काने लसकों के बात भी इस देश पे अठारा हजार से ज़्यादा गाउं ऐसे से जहां बिजली नहीं पहुंकी थी और यह जाँ अधिक्ता हमारे आदिवासी रसी के गाहु से हमारे पहरों पर जिल्दी की गुजार्णावावावाश के लोगों के गाहुं से जनुजातियों नौटिस के गाहुं थे लेकिन यह ऊष्थं funkयरता नहीं तहां इसलिए इंची प्राइविटी नहीं था हम जानते थे यह कठीन कामिनों ने छोड़ दिये हैं हमने कहा हम तो मक्षन पे लकीर करने वाले नहीं पथर पे लकीर करने वाले लोग हैं हम इस सुनोतित पर उठाएंगे और हमने हर गाहों में बिजली पहुंचाने का संग्षा की भाया समय सिवा में 18,000 गाहों में बिजली पहुंचाई और उस चुनोतित को नक्ताम करने के पीछे गाहों में एक नई जिन्दी की अनुभूति हुई उनका भी काट्स हुआ लेकिन सबसे बड़ी बात हुई देश की रवस्ता पर उनका विश्वाद बड़ा और विश्वाद बहुत बड़ी ताकश होती है जब देश के नागरीपों का विश्वाद बनता है तब वो लाखों करोलों गुना एक सामर्थ में परिवर्टित हो जाता है वो विश्वाद हमने जीता है और हमने मेहनत की हमें मेहनत पड़ी लेकिन मुझे खुजी है तुन दूर जराज के गावों को आज़ादी के इतने के बाद नई आशा की किरन दिखाई जी संतोस का धावत प्रगट हुआ और वो आचिरवाद आज हमें मिल रहे हैं कि पहले की सरकारों में कुछ घंटे बिजली आती थी कहने को तो लगता है बिजली आ गई जाहों के बीच में खंबा डाल दिया तो हर साल उसकी समद्धरी मना से देगे फंधनी तारी को घंबा डाला गया कि आज बिजली पहुंची कराई नहीं अवसाथ हमारे देश में 22 गंटे बिजली देने के प्रयाव में हम सफल हुए हैं हमें इस काम के लिए नई ट्रैस्टिशन लाइने लगानी पड़ी हमें नए उर्जा उत्वादन के लिए काम करना पड़ा है हमने सावर उर्जा की और जाना पड़ा हमें रिन्यूर्बाल एनर्गी का नेक्षेत्र खोजने पड़े हमने लोगों को उनके भाज्यपन नहीं छोड़ दिया राजनिति खाइदे भाटे की बात नहीं सोची हमने देश का आने वाली कल उज्वल बनाने का रास्ता चुना हमने खुद के लिए दबाव बढ़ाया लोगों की मांग बढ़ने लिए दबाव बढ़ने लगा हमने महनत वाला रास्ता चोना और इसके नसीजे आज बेश देख रहा है देश उर्जा के खेसर प्रजेटी की उचाईएं अप्राप्त कर रहा है आजनी सबाब अपीजी हमने आजादी के अमरित काल में एक बहुत बढ़ा हिम्मत भारा कदम उठाया मैं जानता हूँ यह आसान नहीं है हमें बहुत महनित करने के लिए और वह रास्ता हमने चुना है सेक्चुरेशन का हर योजना के जो लाभार्थी है सत प्रतिशत लाब कैसे पहुंचे सत प्रतिशत लाभार्थियों को लाभ पहुंचे बीना रोख तोख के लाभ पहुंचे और मैं कहता हूँ अगर सच्चा पंथन निर्पेखता है तो यही है सच्चा सेक्टुलरियम है तो यही है और सरकार उस राह पर बड़ी इमाम बारी के साथ चल पड़ी है को अमरुत काल में हमने सच्चया का संक्रप लिया है सत प्रतिशत लाभार्थियों कोंचने का वाजबं आंडिये सरकार का संक्रप है हादने सभापतिय जी प् ATK वाले मात व्हाइए देश्च की अनेग समस्याओं का समाधान तो है यह उस नागरी की समझ्याओं का समाधा रहता है यहीं है देश की समझ्याओं का समधान है एक ऐसी नई कारे संस्क्रिफित को लेकर करके हम आ रहे हैं तो देश में मेरा तेरा अपना पुराया उन सारी भेजों को मिटाने वाला राफ्मा है सेच्यूरेशन वाला हम लेकर करके हैं सेच्यूरेशन तक पहुतने का मतलब होता है देजबाव की सारी गुंजाई से खत्म करना है जब डिस्क्रिफिनेशन रहता है तक करप्शन को भी संभाना मिलती है कोई कहेगा मुझे जल्दी तो कहता है इतना जोगे तो दूंगा ले इस महने मुझे नहीं पहुंचा तीन महिे के बाद पहुंचे गा इस वाद बढ़ता है ये तुष्टी करन की आशंकाओं को समात्त कर देता है खलानी जाती को मिलेगा खलाने परिवार को मिलेगा खलाने गाउं को मिलेगा खलानी बिरादरी को मिलेगा खलाने पंस संपवावादों को मिलेगा ये सारी तुष्टी करन के आसंकाउं को खतम कर देता है भार्थ के अधार पर लाथ कोंचाने की प्रवृत्जी को प्री चला खतम कर देता है और समाइड के आखरी व्यक्ति को जो आखरी पंक्ति में खड़ा हुआ व्यक्ति है और मात्मा गांदी जिसकी हमेशा वकालत करते थे उसके अभिकारों के रख्षा इसके अंदर समाहित होती है और हम उसको सुनिशित करते हैं और सबका साथ सबका विकार यह मतलब यही है कि शत प्तिशत उनके हकों को पहुचाना जब सरकार की मसिंद्री का लक्ष हर प्रांग पात्र व्यक्ति तक पहुंचे ने का हो तो बेदबाव पक्सवाद पीकी नहीं सकता इसलिए हमारा यह 100% सेवा अभियान सोशल जस्टिस सामाजिक नयाए इसका बहुत बड़ा ससक्त मध्यम है यही सामाजिक नयाए की असली गारंटी है यही सक्ची पंपनिर्पेक्षता है यही सक्चा सेकुलर्जम है हम देश को विकास का यह मोडल दे रहे हैं जिसमें हित धारत सबको उनके हक में देश हमारे साथ हैं कॉंग्रेस को बार बार देश नकार रहा है लेकिन कॉंग्रेस और उसके साथी अपनी साजी जोंसे बाज नहीं आते हैं और जंता यह देख भी रही है और उनको हर मोके पर सजा भी देती रही है हमारे देश की आज़ादी में अथारा सो सब्तान से लेकर के स्वातंतर सजदाम का कोई भी पैसक उठा लीजिए हिंदुस्तान का कोई भी भूबाग उठा लीजिए मेरे देश की आज़ादी के लडाई में मेरे देश के आदिवास्यों का योगदान स्वाहिन допुष्थ से भरा पड़ा हुआ जर्व होता है देश को कि मेरे आदिवास्य भाईोंने आज़ादी के महत्मय को शंजाता मेरे आदिवाती भाई विकात से बंचित रहे और विश्वात का सेत्यु तो कभी बन ही नहीं पाया आशंकाओं से भरी हुई ववत्तावरी और उन नौजवाओं के मन में बार बार सरकारों के लिए सवाल उठते चले गए लेकिन उन्हाने शही नियत से काम किया होता नेक नियत से काम किया होता आदि वाच्चों के कल्यान के प्रती समर्पंगाव से काम किया होता तो आद 21 सभी के तीसरे दसक में मुझे इतनी महनद नहीं करनी परती लेकिन उन्हाने नहीं किया अकल भी आदि वाच्चों के विकास के लिए अलग मंत्राले बना पहली बार आदि वाच्चों की कल्यान के लिए भड़ाई के लिए विकास के लिए अलग बजेट की ववस्ता हुई है आदनिये सभाबती ही हमने 110 जिलों को आकांची जिलों के रुप से आइडेंटिफाइच जो विकास में पीछे रह गए सामाई जिक न्याई जेसे मात्रा का आए एम बहुगोलिक रुप से भी जो पीछे रह गए उनको न्याई जिलाना उत्रा ही आवश्त होता है और इसलिए हमने 110 आकांची जिले और 110 में आदे से अधीक वह याते हैं जहां बहुत जंसंक्या जंजाती हैं मेरे आदिवासी भाई में रहते हैं तीन करोर जे जादा आदिवासी भाईयों को इसका स्कीजा आद में उनके जीवन में बड़लाव आया हूँ इन शेत्रों में सिख्षा स्वास्थ इंफ्रास्टेक्टर इसमें अभूत पुर्वत सुधार हुआ है क्योंकि हमने 110 जिलों पर विशेश फोकस किया हैं उनका रेगुलर मॉनिटरिंग कर रहे हैं यहां पर हमारे कुछ माननी सदस्यों ने क्राइबल सब्क्लान की बात कर जुक्र किया था मैं ऐसे साथियों और अडुरोग करता हूं कि जरा समाई निकाल करके किसी पड़े लिखे वेट्टी की मदद लेकर के बैठिये जो बजेट को जेंड कर सकता है ठोड़ा समझा सकत और आप देखेंगे तो पता चलेगा कि बजेट में इसके तहट 2014 के पहले की तुल्णा में पांच गुना अधिक रुप्पी हुई है अधनिय सहाथी जी 2014 के पहले जब उनकी सरकार थी तब एलोकेशन 20-30,000 करोड रुप्ये के हाथ पास रहता था बहुत पुरानी बात नहीं है सिर्फ 20-30,000 करोड रुप्ये है आज यहां आकर के जीत का रहे हैं हमने आकर के इस वर्ष एक लात विस जार करोड करोड का पास रहता हुई हमने बिते नव वर्षों में हमारे आधिवासी हमारे जन जातिया भाई बेहनों के उजबल भविश के लिए 500 नए एक लग्या मोडल स्कूल स्विकृत्ति है और यह चार गुना जादा बरुत्री है इतना ही नहीं स्कूलों में टीचर स्टाफ इस बार हमने 38,000 नए लोगों के रिप्रमेंट का हमने भरतिता इस बजेट में पासधान किया आधिवाच्चों के कल्यान के लिए समर्पित हमारी सरकार ने मैजरा आपको फॉरेस राइट एक की बात की तरब ले जाना चाहता हूँ आधिए सभाबती जी देश आजाद होने से लेकर हमारे आने से पहले 2014 के पहले आधिवासी परिवारों को 14 लाग जमीन के पट्टे दिये गए इतले साथ अनट परसों में हमने साथ लाख नए पट्टे दिये यह बुद्पर्वा काम हुआ है हमारे आने से पहले 23,000 सामुदा इक पट्टे दिये गए 23,000 हमारे आने के बाद 80,000 से अधिग सामुदा इक पट्टे दिये गए हैं अगर कुछ किया होता तो आज मुझे इतनी मेहनत न करनी पट्टे और यह काम पहले आराम से हो जाता लेकिन यह उनकी प्राइवरिटी में नहीं था आजनी सभाब दीजी इनकी अर्षनीती उनकी समाजनीती उनकी राजनीती गोट बैंक के अधार पर यह चलती रही और उसके कारा हमाज की जो बेजिक ताकत होती है श्वरोजगार के इसारण देश की आर्षिक गतिविती बढ़ाने बादा जो सामर्त होता है इन्होंने हमेशा मजर अंदाज कर दिया उनको वह इतने छोटे लगते थे इतने बिख्रे हुए लगते थे तो उसका उनको कोई मुल्डे ही नहीं था जो छोटे छोटे काम में जुड़े हुए समाज में कुछ वैल्यू एडिशन करते हैं उनके प्रती जुर्लक्सक गिया गया थोटे काम में जुटे इन करोलों लोगों को भुला दिया था मुझे जर्वा है कि मेरी सरकार ने रेडी वाले थेरे वाले खुटपास पर व्यापार करने वाले लोगों की सूले ब्याज के चक्कर में जिनके जीवन तबा हो जाते थे दिन भर का पथीना ब्याज खोरों के घर जाकर के चुकाना पड़ता था उन गरीवों की चिल्ता हमने की उन रेडी थेले पट्रिवालों की चिल्ता हमने की हमने इतना ही नहीं हमारे दूश्व कर्मा समुदाय जो समाज निर्मार के अंदर एक भुमिता देते हैं जो अपने हाथ से और जाहर की मदद से उस्टे कुछ त्रिजन करते रहते हैं समाज की आवश्चतों की तोध बड़ी माक्रा में पूर्ति करते हैं चाहे हमारे बंजारा समुदाय हो चाहे हमारे गुमंत जाती के लोग है हमने उनकी जिंदा करने का काम किया है पी-एम स्वनिजी योजरा हो पी-एम विश्वकर्मा योजरा हो जिसके द्वारा हमने समाज के इन वक्त लोगों की मजबूती के लिए काम किया है उनके सामर्थ को बढ़ाने के लिए काम किया है आदिने सभापती जी आप तो स्वें किसान पुत्र है इस देश के किसानों के साथ क्या भीती है उपर के कुछ एक वर्ग को समाल लेना और उनी से अपने राजनितिक चलाए रखना यही सिलसला चला इस देश की किसी की सक्ती ताकत छोटे किसानों में है एक एकड़ दो एकड़ भूमी का वो ब्याब मुश्किल प्या असी पटाशी प्रतिशक इस देश का यह भर्ग है इन छोटे किसान उपेचित थे उनकी आवाद कोई सुने वाला नहीं था हम नीशा हमारी सरकार ने छोटे किसानों पर धान के इंद्रित किया छोटे किसानों को फॉर्मल बैंकिन के साथ जोड़ा आज साल में तीन बार चीजे पी एम किसान सम्मान निदी छोटे किसान के ठापने में जमा होती है इतना ही नहीं हमने पशुपालकों को भी बैंकों से जोड़ा हमने मचुवारों को बैंकों से जोड़ा और उनको ब्याज में रियायत दे करके उनके आर्फित सामर से तो बलाया ताकि वो अपना व्यावसाय विच्पिट कर सके अपने कॉप पैटन को बगर सके अपने उत्पाजित की होई माल को रोप करके उची दान मिलने पर बाजार में ले जा सके उची दिशा में हमने काम किया आदनीय सभापती जी हम जानते हैं हमारे देश के बहुत सारे किसान ऐसे हैं कि जो बरसादी पानी पर उनको गुयारा करना पड़ता है सीचाई की रवस्ता एक पिछली सरकारों ने की नहीं हमने अब देखा है कि ए चोटे किसान पानी बरसादी के बहुत से जीने वाले मोटे अनाजटी खेती करते हैं पानी होता नहीं है ये मोटे अनाज की खेटे करने वाले किसानों को हमने विशेशतान दिया हमने यूएन को लिखा कि मिलेटियर मनाईए दुनिया में भारत के मोटे अनाज की एक ब्रांडिंग बने मार्केटिंग बने अब उसके सुविशारित रुप से अब उस मोटे अनाज को श्री अन्य के रुपने जैसे श्रीफल का महत्माय है वैसे ही श्री अन्य का महत्माय बने और छोटे किसान जो पाइदावर करते हैं उनको उची डाम मिले ग्लोबल मार्केट मिले देश में क्रॉप पैट्रन में बनिवर्तन आए और इतना ही नहीं यह मिले शुपरफूड है कोशन के लिए बहुत बड़ी टाकत है हमारे देश के नई पीडिकों कोशन की समस्चा के समाधान में भी यह काम आए जो मेरे छोटे किसान को भी मजबूत करें हमने फ़र्टी जाजर में भी अनेक नए विकल्प डेवलप किये हैं उसका भी लाब बिज़ाए आदेने सभापती जी हमें बड़े कंविक्शन के साथ मैं मानता हूं कि जब मिलना ये प्रक्याम है माता और बहनों की भागेदारी बढ़ती हैं तो परणाम अच्छे मिलते हैं जल्दी मिलते हैं और निर्धारिज लख्ष को प्राक्त करने मादे होते हैं और इसलिए माता बहनों की भागेदारी बड़े बिन मिलने प्रक्यारी में हमारे साथ जोड़े उद्धिशा में माहिलास तसकति करणा को लेकरके माहिलाओं के निफष्मों के विकास के लिए हमारी सरकार ने साथ भिकादिए सदन में हमारे एक मान्नी सदस्ถ ने कहा कि माहिलाओं को टॉयलेर्ट देने से क्या महला वीकास हो जाएगा है उनका जान सरफ पहलेद के गया हो वह उनकी कठिनाई होगी लेकिन मैं जरा बताना चाहता हूँ मुझे इस बात का गर्म है आप में गर्मन उभ्रों करता हूँ क्योंकि मैं राज्य में रहकर काया हूँ मेरे गाओं में जिंदी गुजार काया हूँ मुझे गर्म है कि 11 करोड सव ठालए बना करके मैंने मेरी माता और बहनों को इज्जद गर्दिया है मुझे इस बात का जर्व है हमारी माताओ बहनों हमारी बेट्वों के जीवन चक्र की तरफ जड़ा नेजर करें हमारी सरकार माताओ बहनों के सफक्ति कंड के लिए कितनी संवेधन सिल है उसकी तरफ जड़ा ज्यान आकर दिख करना चाहता हूँ और जिनको सिर्फ ट्वालेट पर ही सोच अपस गई थी जड़ा कान खुल करके सुने ताकि आगए जब कर यह बताने में उनको चुभीगा होगी जरबावस्ता के दोरां शीश्यू को परस्विक खाना मिले इसके लिए हमने माक्तु बंदना योजना चलाई और इसके लिए प्रेग्नेंसी के समय महिला के बेल खाते में सीधा प्रसा जाएं ताकि उसको कोशन से उसके घर्व में जो बच्चा है उसके चास को भी राव ह हमारे हाँ माता मृत्यूदर शीशू मृत्यूदर इस गंबीर समस्या से मुक्ति का एक उपाए इस्टिटूस्टल डिलिवरी हमारे गरीब से गरीब काम मांगी इस्टिटूस्टल डिलिवरी हो शीशू का जन्मा अस्पताल में हो इसके लिए हमने घंद भी खर्च करना ताई किया और व्यापक अभियान भी चलाया और उसके सूफल दिखाई भी दे रहे हैं मां हम जानते हैं किसी ने किसी मांची वितूर्टी के कारत बेटियों को मां के कोफ में ही मारने की प्रवश्टी बढ़ गई अब बेटियों की रच्टा का काम किया है अब बेटी जब बड़ी होकर पूल जाए और सोचाले के अभाव में पांची शक्टी अच्छा में आते आते स्कूल छोड़े हमने उस चिंता को भी दिखिया और स्कूलों में बच्चियों के लिए अलग तालेट बढ़ाएं ते है और इसलिए हमने सुकन्यात सम्रुद्धी योजना जिसमें अधिक ब्याद दे करके बेटियों को सुरक्षित शिख्षा की ववस्ता का प्रभिंद्ध किया ताकि परिवार भी उनको फोट साहन दे बेटी बड़ी होकर अपना काम करने के लिए बिना गारंटी मुद्रा योजना से लोग ले सके अपने कारों पे खड़ी हो सके और मुझे खुझी है कि मुद्रा योजना के लाभार्थियों में 70% हमारी माता ये बेटिया है हमने एक काम किया है माद बनने के बाद भी नौकरी जारी रख सके इसके लिए मात्रुत्व अवकाद नामें वर्जी की है वो डेवलप कंट्रियों से भी कभी-कभी जादा है ये कामने किया है बेटियों के लिए हमने सैनी स्कूल खुल दिये आगें ये सभापती जी आप तो स्वयम साइनिक स्कुल के बिजारती रहे हैं बेटियों को वहां एंट्री नहीं थी वो काम जी हमने कर दिया आज साइनिक स्कुलों में मेरी बेटियां पड़ रहे हैं इतना ही नहीं हमारी बेटियां अबला नहीं सब्ला है वो सेना में जाना चाहती है अपसर बनना चाहती है हमने हमारी बेटियों को सेना के जरवाइदे भी खोल दिये हैं और आज प्यारवा होता है शिया चिन में मेरे देश की कोई बेटी माप भारती की रख्षा करने के लिए तैनाथ होती है बेटी को गाम में कमाई के अफ़र मिले और इसके लिए हमने विमेंग सेल्फ हेल्फ ग्रूप उसको एक नई ताकत दी वैल्यू एडिशन किया और बैंकों से मिलने वाली उनके रखम में बहुत बड़ाई जाफा किया और इसलिए वो भी हमने उनकी प्रगति के लिए हमारी माता ओ बेटियों को बहनों को लकडी के धुये से जिन्दगी में मुसीबते जेलनी न पड़े इसलिए हमने उजवला योजना से गेस्टा कनेक्शन दिया हमारी माताओं गहनों को बेटियों को पीने का पानी के लिए जूजना न पड़े दोजो चार-चार किलमबिटर कर जाना न पड़े हमने नल से भन पानी पहुताने का अभियान चलाया ताकि मेरी माताओं बेटों को बेटियों को बेटियों को अंधेरे में गुजारा या करना पड़े इसलिए हमने सवभागे योजना से ऐसे गरीब परिवारों तक बिजली पहुंचाई बेटी मा बहन कितनी ही गंबीर बिमारी हो लेकिन कभी बताती नहीं है उसको चिंता रह जाएगा परिवार पर बोज हो जाएगा वो पीड़ा सहती है कि अपने बच पच्चों को अपनी बीमारी के विशे में नहीं वगाती है उन माताओं बहनों को आउस्मान कार देकर के अस्पताल में बड़ी से बड़ी बिमारी से मुक्षी का रास्ता हमने छोल दिया है बेटी का संपत्ति प्रजिकार हो इसलिए हमने सरकार के इसे जाबाद देते हैं उसमें बेटी के राइड को निशित किया उसके नाम पर काम किया हमारी माता और बैनों को जो भी खोटी बोटी बचक करने मुसिबत जेल करके बचक करना माता और बैनों का स्वभाव होता है और वो घर में अनाज के डिले में पैसे रक्टर के बुझारा करती है उस मुसिबत जुए निकाल के हमने उसको जंजन के खाते दें काईक में पैसा जबा करें इसकी बहुता करें और आधानिये सभाव अथी जी इस बजेट शत्र के लिए तो गर्व की बात है कि बजेट शत्र का प्रारम महिला राश्पशी के बारा होता है और बजेट शत्र का विजीवत प्रारम महिला वित्क मंत्री के अशत्र होता है देश में ऐसा संयोग पहले कभी नहीं आया जो आज आया है और हमारों को प्रयास रहेगा कि ऐसे सुबाव सर आगे भी देखने को मिले है आदेलीय सबाबती जी जब देख आदूरित होना है नए संकल्पों को सपार करना है तो हम साइंस और टेकlando calendar से को नकार नहीं सब्सक्ते साइंस और टेकनलोजी के महत्मय को हमारी सरकार भली बाती समझती है लेकिन हम तुकुड़ों में नहीं सोते हैं हम तोकनियम में नहीं सोते हैं हम साइन्स और टेक्नलोजी के तरफ से देश को आगे बढ़ाने के लिए और दिशा में काम कर रहे हैं सार्वत्रिक प्रयास कर रहे हैं अनिक इनिशेटिव ले रहे हैं और इसलिए बच्पन में साइन्टिफिक टेप्रावें डेवलप करने के लिए अटल टिंकरिंग लेब यह गयानिक सोच के निरमान के लिए स्कूल के लेवल पर बच्चों को हमने अवसर दिया उससे इंक्यूबेशन सेंटर सड़े किये ताकि कुछ अगर अथी प्रगति की है तो उसको वह वाईव बंदल मेले ताकि वह टेक्नलोजी में कनवर्ट करने के लिए इसके लिए हमने विज्ञान की प्रगति का प्रणाम हमने नीटिया बड़ली स्पेस के छेत्र में अब प्रा के नौजवान आज प्रावेट सटलाइट छोड़ने की ताकप रखते हैं यह साइंस अन्टेक्लोजर आज की दुनिया जो मुलता साइंस और टेकलोलोजी से जुड़ी है उतने युनिकॉन की संख्या में आज हम दुनिया में 30 सरे नंबर पर पूंच गए हैं आदर्णिय चाहिए सभापती जी आज यह जर्व करेगा कि सर्वाजिक पेटेंट की असन और दुनिया के बाढ़ार में टिकता है पेटान इस सब्से अधिक पेटन्ट रिजिस्ट्र कर भाएक हैं हैं आज मेरे देश के नाजवान आगे आ रहे हैं आजिस सभापती जी आधार की ताक कि आधार के महत्वकों टेक्नोलोजी के महत्वकों 2014 के बाद समझा गया और उसके कारण वो महनत रंग ला रही है हमने देखा है कि कोविड के काल में कोविन प्रेफर्म 200 क्रोड वेक्सिनेशन और सब्सक्राइब के कोविन का आपके मोबाइल पर जिदिने सेकंड आजाता है लेकिन दुनिया को अचंबा तब हुआ भारत अपनी वैक्सिन लेकर के आगया पोगे ऊंच्छी में इंट्रू जिये जाते हैं सेमिनार किये जाते हैं इतना ही नहीं मेरे देस के बैज्यानिकों को बदराम कर ले के लिए उनको निचाद इठाने कर ले कलकत प्रयाब से ले från लिए क्लकत प्रयाबम से और मेरा же देस के ना रड़े अज दुनिया में जिसको निद्स को मिली इसी ब्रेटिन से मेरे देश वाज्यों काहीं नहीं देर सो देशों के लोगों क्या वेश्टा हो पुरूशन यह विज्ञाम के फिरोजी लोग यह श्यक्रोजी के मरोदुशन आप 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 कि दुनिया में हमारा देश ताक्त बन के उपर रहा है दुनिया की फार्मसी का हपन रहा है हमारे नौजवान नहीं नहीं कर रहे हैं उसको बजनाम करने के रास्ते खोज रहें इनोड उनको देश की चिंता नहीं है अपने राजनीति उसापड़ की चिंता है यह चुर्पाश करें देश का आधरनीय सभापती जी आज मैं बाली में था जी ट्वैंटी देश के समों डीजिटल इंडिया इंको समझने के लिए लागाई प्रहते हैं सक्सेस का पुरी दुनिया ने प्रभाविश किया है डीजि बना हुआ है आधरनीय सभापती जी हमें खुसी आए आज सो करोर से जाजा मुबाइल फॉन मेरे देश वास्यों के हाथ लो है अधरनीय सभापती जी एक समय था हम मुबाइल इंपूर्ट करते थे आज गरवा है मेरा देश मुबाइल एक्पूर्ट कर रहा था आज बहुत तकनीक को आज देश बहुत तेज गती से अपना रहा है उसका विश्थार कर रहा है इसका उस्तमाल सामान ने जिवन में हो सामान ने नागरी की बलाई हो हमने पॉलिसी में वह बज्जाव किया और गवाईयां दूर खुदूर ईलाकों में द्रॉन से पहुँचाने का काम आज मेरे देश में हो रहा है साइन्स और टेक्नोलोजी के मात्में को आज ठेट में मेरा किसान द्रॉन की ट्रेनिग लेकर के ठेटी में ड्रॉन का क्या उस्तियों हो आज मेरे गाउं में दिखाई दे रहा है चीयो स्पेशल सेक्टर में हमने दर्वाजे खोल दिये रोन के लिए एक पुरा नया विकास का विस्तार करने का अउसर हमने कर दिया आज देश में यूएन जैसे लोग चर्चा करते हैं कि दुनिया में लोगों के पास अपने पास जमीन के घर के मालिकाना हक नहीं है यूएन की चिंता है दुनिया भारफ ने प्रोन की मदद से स्वामित्व योजना से गाओं में गरों में उसका नक्षा और माली की हद देने का काम किया है उसको कोड़ कटेरी के चक्करों से और कभी घर बंद हो कोई आकर के कब्जा करना ले सुरच्षा का एसाथ दिया है हमने टेक्नालोजिता भरपूर प्रयार कॉमन में के लिए करने की इस दिजा में सफलता पाई है आज देश टेक्नालोजी के खेत्रत आज उने एक विक्सित वारत के सपने में उसका महत्मा है उन्वेशन इसका महत्मा बहुत है अटने दुनिया की एक मात्रक testify हमारे देश ने गतिति ऐन्योवर्सित्त वना करके इन萵स्टा की और कियो है हमने एन्रजी उन्योवर्षिट्य बना करके लाई थे थे लिजुबल एन्रशित्रमें एक नया जमत लगाएं अभी से हमारे नौजवान तयार हो, उद्धी शाम हम कार रहे हैं, आमारे जैस में, टेक्नोक्रेट के तरफ, एंजिनर्स के तरफ, साइंस के तरफ, नफ़त कमरे में, कांग्रेस ने अपने शासन काल में कोई कमी नहीं रखी है, और साइंस और टेक्नोलोजी को सम्मान देने में, हमारे कारेकाल में कोई कमी नहीं है, यह हमारा रास्ता है, आजर्णी सभाबती जी, यहां रोजगारगी पी चर्चा हुई, नहीं हरान हो, कि जो अपने आपको, सबसे लंबे हमें समय तक, सार्विजनिक जीवन का दावार करते हैं, इनको यह मालूम नहीं है, कि नौकरी और रोजगार में फर्क होता है, जिनको नौकरी और रोजगार का फरक समझे नहीं है, वो हमें उपदेश दे रहे हैं, आदेने सभाबती जी, नए नए ने नेरेटिव घणने के लिए, आदेने दूरी चीज़ों को पकर करके, अर्थ ववस्ताओं का जो विस्तार हुआ है, नए सेक्रस में रोजगार की नई संभावनाय बनी, आज ग्रीन इकोनों में देश विस्त्रकार से आगे बढ़ रहा है, उसने ग्रीन जोग की बहुत बड़ी संभावनाय भर्ती परुंतार करके बिखाई है, और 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 विक दिजिटल इंडिया एक नई भुलंदी पर है, पाच लाख कॉमन सर्विस सेंटर, जाओं के अंदर, एक एक कॉमन सर्विस सेंटर में, दो दो पाज पाज लोग रोजी रोटी कमाते हैं, अर्दूर सुदूर जंगलों के छोटे छोटे गाउं में भी, कॉमन सर्विस लोगों को एक बटन पर उप्रब्द हो, यह ववता हुई है, डिजिकल एकोनोमी ने अनियक नए रोजगार के संभावन आए पादा की, आदेने सभावती जी, 90,000 रजिस्टर स्कार्ट इसने भी रोजगार के नए द्वार खोले हैं, अप्राइन से जमंबर, 2022 के दवरान एक करोर से अधिक लोग जोड़े दे हैं, एक करोर से अधिक लोग, आदेने सभावती जी, आत्म निरबर भारत रोजगारी होज़ेना, इसके जरिये, साट लाग साधिक नए कर्मचारियों का लाब हुआ है, आत्म निरबर भारत रियान के जर्थ, हमने अपने उद्व्यमियों के लिए, पेस, डिपेंस, ट्रॉन, माइनिंग, कॉल, अनेक शित्रों को खोला है, जिसके कारण, रोजगार की संभावनों में नई जती आई है, और देखिए, हमारे नवजवानों ने इन सारे सद्वों का आगे आकर के अउसर लिया, उठाया है, उसका फादा, फादेने सभावती जी, रक्षा के खेत्र में ये देश आत्मनिरबर बने, ये देश के लिए बहुत आश्यक है, मुझे खुची है, कि रक्षा के खेत्रा आप मनिरबरता का मिशन ले के हम चले, आज शाड़े तिनसों से जादा नीजी कम्पनिया रक्षा के खेत्रे में आई है, और करीब तरीब एक लाग करोद रुपीय का एक्सपोρ्थ, रक्षा के खेत्रे में में बेदर ने चारे म और अबूत्पुर्वर रोजगार इस छेत्र में भी पैदा हुए है आदनिय सभापती जी रीचेल से लेकर के तुरिजम तक हर शेक्टर का विस्तार हुआ है खादी और ग्रामजग मात्मा गांदी के साथ जो विवत्ता जुड़ी हुई है खादी ग्रामजगों को भी डूब दिया था आजादी के बाद सर्वादी खादी ग्रामजग के रेकॉर्ड तोड़ने का काम हमारे चालपन में हुआ है खाद आने सभा बाप्वती जी believe the infrastructure का काम होता हो रोड का का काम होता हो एइरपोर्ड का काम होता हो प्रशानमत्री ग्राम औस सडग ओजनाए बनती हो यह सऑर इंफरम्रा सक रक्र के काम उसके कि माट्रियल लगता है उस इंडेस्टी में रोज्गार की संभावनगे बड़ी है कर जगा निर्मान कारियंग के अंदर मच्जोर से लेकर मचनिकह dot प्रकार कि रोज्गार की संभावनगे थे यह सर harbor के के लिए रोजगार के नए अउसर बने हैं और उशे के काराण यूथ दिरोधी निती ले करके चले हुए लोगों को आज यूथ नतार रहा है और यूथ के भाई के लिए हम जिन नीतियों को ले करके चल्ग है इसको आज देश चुकार कर रहा है आदेनीय सवाबती जी यहाँ भी यह भी कहा गया आदेनीय सवाबती जी यहाँ यह भी कहा गया कि सरकार की योजनाओं को उनके नामों को ले तरके आपती उढ़ाई कुछ लोगों को यह भी परशारी है कि नामों में कुछ संस्क्रिक पच्छ है इसकी भी परशारी आदें यह सभावती जी मैंने किसी अखमार में पढ़ा था हमें को वेरिफाई को नहीं किया है अब रिपोर्ट कह रही थी 600 जितनी सरकारी योजनाओं सिरफ गांजी देहरू परिवार के नाम पर है आदें यह सभावती ही किसी कार्शंब है अगर नहरूजी के नाम का उल्लेग नहीं हुआ तो कुछ लोगों के बान खड़े हो जाते हैं उनका लभू एक दम जरम हो जाता है कि नहरूजी का नाम जो नहीं दिया आदें यह सभावती जी मैं बहुत आफिर होता है कि चला भाई हमसे कभी छूट जाता होगा नहरूजी का नाम और छूट जाता होता होगा हम ठीज भी करनेंगे तो जो देश के पहले प्रजान मुझी थी लेकिन मुझे यह समझ नहीं आता है कि उनकी पीड़ी का कोई व्यक्ती नहरू सर्मेम रखने से डरता को है क्या सर्मिन्दगी है नहरू सर्मेम रखने से क्या सर्मिन्दगी है इतला बड़ा महाम व्यक्तिवा अगर आपको मंजूर रही है परिवार को मंजूर रही है और हमारा हिसाम मांगते रहते हो आदेनियस सवापती जी कुछ लोगों को समझना होगा यह सद्यों पुराना देश सामान मानवी के पसीने और पुर्शाथ से बना हुआ देश है जन जन की पीरियों की परंपरा से बना हुआ देश है यह देश किसी परिवार की जागीर नहीं है हमने मेजर त्यांचन जी का नाम पर खेल रफ्त का पुरुषकार कर दिया अन्नमान में नेताजी सवाप के नाम पर सवाप के नाम पर हमने बीपों का नाम करन किया हमें गर्वा हो रहा है नेताजी सवाप भोज के लोगिदान के लिए देश गर्वा करता है हम गर्वा करते हैं इतना ही नहीं जो रोग आये दिल हमारे देश की सेना काओं नीचा दिखाने का मौका नहीं जोड़ते हमने इन बीपों को बरंबीत चकर प्राप्त करने वारे शेमानियों के नाम कर आने वाली सजियों तक कोई हमालाई की चोटी एक एवरेस्टी के नाम पर एवरेस्ट बन गई मेरे जिव समो मेरे परमजी चकर विजयता मेरे जैंस के सेनानियों के नाम कर दिया यह हमारी सज्जाएं यह हमारी वक्ती है अर उसको ले करके हम चलते हैं आजणिये सब और इससे आपको तकलीब है और तकलीब geography लेकर अलगवे हमारा रास्ता है साकाराश्माड कभी कभी अभी तो यह सदन है एक परजाएसे राज्यों का महात्मा है। हम वरेसे भी Ahora लगाए जाते हैं कि हम राज्यों को पेरिशान करते है आदेने जभावती जी में लंबे और सेटे गुराजी का मुख्यमंत्री रहकर क्या है फैटरलिजम का क्या महत्र होता है वह बली बाती समझता है उसको जी करके आया है और इसलिए हमने कोपरेटिव कंपरेटिटिव फैटरलिजम पर बल दिया है हम अगे बड़ें संयोग करें अगे बड़ें उस जीशा में चलिए है कि हमने हमारी नीटियों में नेस्नल प्रोग्रेस का भी जान रखना है और रीजिनल एप्रेशन को भी इच्पीत है लेकिन जो लोग आज विपक्स में बैटे हैं उन्होंने तो राज्यों की अधीकारों की जच्चियां उड़ा दी जहां मैं कच्चा चिखाज खोलना चाहता हूँ जड़ा इत्याज उठा करके देख लीजिए वो कौन पार्टी भी वो लोग कौन सक्ता में बैटे थे इन्होंने आर्टिकल 356 का सबसे ज़्यादा जुर्क्यों किया नबे बार नबे बार तूनी हुई सरकारों को गिरा दिया कौन है वो कौन हा चुमाने किया कौन है चुमाने किया कौन चुमाने किया इत्धित प्रदान मंत्री ने आजी सेंचुरी कर दी वो नाम है श्रीमति इंद्रा गांदी का प्तास बार करों को फिरा दी केरल मैं आज जो लोग इनके साथ ठड़े हैं जड़ा याद कर लीजिए थोगा बार माइक लगा दीजिए केरल में गाम कंती सरकार चुली गई जिसे पंडित नहरू पसंद नहीं करते थे कुछी कालखन के अंदर चूनी हुई पहली सरकार को गर्ष आज आप आख खड़े हैं आपके साथ क्या हुआ ता जड़ा याद कीजिए आदनी सभापती जी जड़ा डीम के मित्वों को भी पताता हूं कमिल नाड़ू में एम जी आर और करोना ने दीजे से दिख्जजों की सरकारे उन सरकारों को भी इनी कॉंग्रेस वालों ने परकाते हुए एम जी आर की आत्मा एम जी आर की आत्मा देखती होगी आप कहां खड़े हो यहां पर पीशे बैठे हैं इस सदन के बरिष्ट्र सदस्यार और जिनको मैं हमें जायका अधर्णी लेता मांता हूं सिमान शरत प्रवार जी उननी सो सी मैं शरत प्रवार जी गायू पैस्ता पैस्ति चालिश साल की जी एक नवजवान मुक्मिंद्री महरत लगी सेवा कर लेगले निकला था उनकी सरकार को भी घिरा दिया तो आज वहां है आज वहां है कि अऊठेशिघ्लाय। अन्हाने परिशान किया है और एंटियार के साथ क्या किया किया या कुछ लोगा आज कप्ड़े बदेर यूंगे नाम बढ़ा होगा जो तीश्यों की सूतना कानूशाम नाम बढ़ा होगा लेकिन कभी वह भी उनके साथ थे वह निव कि सरकार को और वो अपने हिल्थ के लिए गए थैória अपने अन्टियार कि सर्कार को गिराने का प्रयाज कि का अधायनिय सभापती जी अख़बार मिकाल के देख लिजिए हर अख़बान इतना था कि राज जुवनों को कांग्रेस के दफ्तर बना दिये गए हैं कांग्रेस के हेर्कवर्टर बना दिये गए हैं 2005 में जारखन में एंडिये के पास जादा सीटे थी लेकिन जवर्णम ने यूपीयों को शपत के लिए बुला लिया था 1982 में हर्याना में भाजपा और देविलार के पास प्रीप को उनका एग्रिमेंट था उसके बावजुद भी गवंदर ने कांग्रेस के सरकार के लिए निमंतन के दिया था ये कांग्रेस के पास और आज आज देश को गुमरा करने की बाते कर रहे हैं आज देने सभापती जी मैं इस बात को जानना चाहता हूं अब जान देना भी चाहता हूं आज देश में आर्थिक नित्यों की जिनको समझे नहीं है जो 2400 गंटे और राज नित्य के जिवा कुछ सोथते नहीं है जो सब्ता के खेल खेलना यहीं जिनको सारवजेनी जीवन का काम दित्ता है उन्हों आर्थिनिती को अनर्थिनिती में परिवर्तित कर दिया है मैं उनको सेताम नहीं देना चाहता हूं और मैं इस सदर की गंबिता के साथ उनसे कहना चाहता हूं कि अपने रिस्पेक्टिव स्टेट को जाके समझाएं कि एक गलत रास्ते पर न चले जाए हम अमारे परोस के देशों का हाल देख रहे हैं कि वहां पर क्या हाल हुआ है अना आप सब्सक्राब कर्ज लेकर के कि इस प्रकार के देशों को दुबो दिये आज हमारे देश में भी सटकाली लाप के लिए अगर भुक्तान करेगा तो आने वाली पीडी करेगी हम तो कर्ज करो गीप्यों वाला खेल आने वाला देखेगा यह कुछ राज्यों ने अपनाया है वह उनका तो तबाह कर देंगे देश को भी बरबाद कर देंगे अब देश अब कर्ज के तले गपते जा रहे हैं यह देश आज दुनिया में उनको कर्ज देने के लिए कोई प्यार नहीं है यह मुसीबतों से गुजर रहे हैं दलों के विशे में एक दूसरे के प्रफि पकातीप्णी हो सकती है लेकिन देश की आर्थिग सहर के साथ ठिलवार मत कीजिये जो आप के बचे के दिकारों को छीन लें और आज अपना मोच कर लें और बच्चों के नसीजना बरबादी छोड़के चले जाएं ऐसा करके नहीं जाएं आज आपको पॉलिटिकली सूट कमेंड़ तो देखा एक सरका एक मुख्यमेंट्री ने बयान दिया कि भाई आप ठीक है मैं तो मेने करता हूँ अभी मुझे कहाएगी दो आजार तीस बत्तीस के बाद आएगी जो आएगा वो बुक्तेगा क्या कोई देख ऐसे चलता है क्या लेकिन ये जो बुक्ती बन रही है वो बहुत चिंता का विश्य है आदिलिये सभापती जी देशी आर्थिक सहथ के लिए राज्जों ने भी अपनी आर्थिक सहथ के समझ में डिस्प्लिन का रास्ता चुनना पड़ेगा और तभी जा करके ये राज्ज भी इस विकात की आत्रा का लाब ले पाएंगे और उनके राज्जों के नागरिकों का भला करने में हमें भी तकि हम उनका लाब पहुंचाना चाहते हैं आदन सभाजी जी टेंटी फोटी सेवन में यह देश विक्षित भारत बने यह हम सब्सक्ता संस्काल एक सो चालीस करों देश वाज्यों का संस्काल अब देश पीछे मुर करके देखने को त्यार नहीं है लंबी छलांग मारने क त्यार है जिनकी दोवक्त की रोटी का सपना था उसको अपने अडूर नहीं किया हम ने अडूर प्रपड़ने के लिए हमने अने कदम उठाए हैं और आज भारत का जो सपना है उन सपने को पूरा करने के लिए हम संकल पर बद्द हो करके चले और आजानिय सभापती जी देख रहा है देख रहा है एक एक एकला कि तुनों को भारी पूदा है एक एकला कि तुनों को भारी पूदा है करने क्या देख रहा है करने के लिए तरह करने क्लिए नित्या हुआ है यह राजनिति खेल के लेवाले लोग अंज के अंदर वह अगी है थूँद रहे हैं? बजने का राख़्ा स्वापती जी के उंदा भाचन को भाचन को विशन परेणक भाचन को इस सब्सक्राइं के अंदर अभी एलजन करते हुए, बन्वाज करते हुए, आपका भी आथार ने चेक तरह करते हुए, अभी वाध को शाणका है झाल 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 झाल